नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रावण CLC Sikar से, मेरे साथ मेरे सीनियर बोटनी के सीनियर फैकल्टी सर्वेश यादव। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से आप चर्चा करने जा रहे हैं STSE 2022 state level talent search exam 2022 जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की होती है, उसके VIDEO SOLUTION से पहले आपसे हम चर्चा करने जा रहे हैं। ये एग्जाम आज 18 दिसंबर को हुआ है, एक अच्छा एग्जाम बच्चों का गया। निश्चित रूप से आपने इसकी अच्छी प्रिपरेशन की है। ये एग्जाम मूल रूप से वो बच्चा देता है जो प्री फाउंडेशन का बच्चा होता है। तो आपकी CLC किस प्रकार से प्रिपरेशन कराती है उसकी चर्चा हम कर लेते हैं। Sikar में हम लोग 6, 7, 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन लेते हैं, 11, 12, 13 NEET और JEE और NDA के कोर्सेज लेते हैं। Sikar में अपना खुद का स्कूल है सीबीएसई का, CLC इंटरनेशनल स्कूल, जो 26 जनवरी 2023 बसंत पंचमी से अगले साल के एडमिशन वहां स्टार्ट हो रहे हैं। राजस्थान बोर्ड का स्कूल अपना केवीएम है, कहने की बात ही नहीं है। तो Sikar में हमारा खुद का अपना स्कूल है सीबीएसई का, आरबीएसई का, NEET के लिए, JEE के लिए, NDA के लिए, और कहां से, सिक्स क्लास से। तो आप केवल स्कूल कराना चाहते हो तो आप स्कूल डाल सकते हो। आपको प्री फाउंडेशन कराना है, फाउंडेशन कराना है, टारगेट है तो जुड़ सकते हैं CLC के साथ। इसी के साथ अलवर हमारा खुद का सेटअप है, जहां हमारा खुद का स्कूल है केवीएम, वो राजस्थान बोर्ड का है। वहां 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन है, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों कोर्स चलते हैं। कोरोना से पहले आप जानते हैं जयपुर सेंटर था हमारा, कोरोना में उसको हमने पोस्टपोन कर दिया था। तो 26 जनवरी 2023 वही बसंत पंचमी के दिन वापस उसको हम रीलॉन्च कर रहे हैं, रीओपन कर रहे हैं। वहां भी 8, 9, 10 चलेगा प्री फाउंडेशन, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों पे चलेगा। हाँ, Sikar में प्री फाउंडेशन 6, 7, 8, 9, 10 से है, अलवर जयपुर में 8, 9, 10 से। तो जुड़े CLC के साथ, एक अच्छी इंस्टीट्यूट जहां प्रॉपर बच्चों के साथ मेहनत करके जिसने एक पूरे Sikar को पहचान दी, एक व्यवस्थाओं के साथ, इसका अपना खुद का स्टडी मटेरियल, खुद की test series, एक अच्छी योग्य सक्षम टीम, एक सक्षम मैनेजमेंट के साथ एक काम करती है। तो दोस्तों देखें VIDEO SOLUTION STSE 10th class का भी और ट्वेल्थ क्लास का भी, ठीक है डियर। और अगले सेशन के सारे एडमिशन का प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो रहा है 26 जनवरी 2023, उसमें बसंत पंचमी है, उस दिन से नए सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप Sikar आए, विजिट करें, अलवर, जयपुर, Sikar विजिट। हाँ, जयपुर का एड्रेस आप जानते हैं, वो गोपालपुरा बाईपास पे जो पहले हमारा सेंटर था उसके पास ही बिल्डिंग हमने ली है। अलवर सेंटर आप जानते ही हैं, Sikar वेल नोन एड्रेस अपने आप में है। ओके दोस्तों, नमस्कार।
नमस्कार विद्यार्थियों, मैं धर्मेंद्र चौधरी, टीम CLC। आज हम हिंदी का जो STSE का पेपर लगा था एलसीएटी, उसमें हिंदी सब्जेक्ट का सॉल्यूशन करेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन है, सेवा शब्द में संज्ञा का प्रकार है। किसमें? सेवा शब्द में। तो सेवा शब्द क्या है? सेवा एक है भाव। क्या है? भाव। तो इसमें कौन सी संज्ञा हो जाएगी? सेवा शब्द में भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस संज्ञा शब्द से किसी जाति के संपूर्ण प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों आदि का बोध होता है। किसे? जिस संज्ञा शब्द से संपूर्ण जाति, प्राणी सबसे क्या होता है? बोध होता है, उसे क्या कहते हैं? संपूर्ण जाति किसमें आता है? नाम से पता लग रहा है, जाति का मतलब जातिवाचक।
ये भाववाचक, ये व्यक्तिवाचक, ये देशवाचक। इसमें व्यक्ति का नाम होना चाहिए, इसमें भाव होना चाहिए, लेकिन संपूर्ण जाति किसमें आते हैं? व्यक्तिवाचक में। तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड, जातिवाचक संज्ञा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज तुम्हें क्या चाहिए वाक्य में सर्वनाम का प्रकार है। आज तुम्हें क्या चाहिए। अब देखो प्रश्नवाचक सर्वनाम में हमेशा लास्ट में क्वेश्चन प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ होता है, इसमें भी प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है। तो प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है, इसका मतलब है ये कौन सा सर्वनाम हो गया? प्रश्नवाचक। तो इसका आंसर हो जाएगा चौथा, प्रश्नवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम का समूह है। अब देखो सर्वनाम जो पहला होता है सर्वनाम पुरुषवाचक सर्वनाम, उसके तीन होते हैं, तीन प्रकार, उत्तम, मध्यम और अन्य। तो अपन को पूछा है पहला उत्तम, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम का समूह कौन सा है? मध्यम में तो आ जाएगा तुम, तुम्हारा, तुमसे, अन्य में वे, यह है, इस, और उत्तम में हम, मैं, मेरा, मुझको, हम सब, यह आ जाएगा। तो इसमें आ जाएगा फर्स्ट, हम, हम, मैं, हम सब, हम लोग, ये किसमें आ जाएगा? उत्तम पुरुष में। तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट, हम, मैं, हम सब, हम लोग। तो उत्तम का क्या कौन सा आंसर है? चौथे का पहला। नेक्स्ट, बीकानेरी भुजिया का स्वाद बहुत अच्छा होता है। क्वेश्चन देखना, बीकानेरी भुजिया का स्वाद बहुत अच्छा होता है। भुजिया है लेकिन कौन सी है? बीकानेरी। अपन ने पढ़ा है जिसका कोई विशेष नाम होता है, क्या होता है? विशेष नाम होता है, तो वहां हमेशा व्यक्तिवाचक संज्ञा आती है। विशेष नाम हो तो क्या? व्यक्तिवाचक। तो इसमें कौन सा विशेषण हो जाएगा? व्यक्तिवाचक विशेषण। फर्स्ट आंसर हो जाएगा इसका। लेकिन शब्द में विशेषण कौन सा है? व्यक्तिवाचक विशेषण। बीकानेरी एक नाम है, इसलिए भुजिया बीकानेरी है, तो नाम कौन सी हो जाएगी? व्यक्तिवाचक विशेषण। नेक्स्ट, निम्नलिखित विशेषण शब्दों में गुणवाचक विशेषण का प्रकार है। किसका? गुणवाचक। कश्मीरी, कोई, बहुत, ये तीनों इसके उधर उत्तर नहीं है। इसमें आएगा पुराना। कौन सा गुणवाचक विशेषण पूछा है तो इसको आ जाएगा आंसर राइट सेकंड, पुराना। नेक्स्ट, निम्नलिखित क्रियाओं में से प्रेरणार्थक क्रिया है, मतलब अपन को किसी को, को प्रेरणा देते हैं और कोई काम करवाते हैं। तो इसमें देखो क्या लिखा है कि प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी है, तो हथियाना, गाना, पढ़ना, ये तो इसमें किसी में कोई काम नहीं किया जा रहा, इसमें काम करवाया जा रहा है। जैसे राम ने पाठ पढ़वाया, मैंने उसे काम करवाया, तो काम करवाया, तो ये प्रेरणा दे होगी ना, प्रेरणा देते देकर के अपन कुछ करवाते हैं उसको, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सेकंड करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, संरचना के आधार पर क्रिया का प्रकार है। किसके आधार पर? संरचना के आधार पर। संरचना के आधार पर क्रिया का कौन सा प्रकार है? संयुक्त क्रिया है इसका। तीसरा आंसर होगा। नेक्स्ट, तुम बहुत धीरे धीरे चलते हो वाक्य में रेखा के शब्दों में अवयव है। अवयव पूछा है किसमें? धीरे धीरे चलने में। तो ये धीरे धीरे चलना, बहुत तेज चलना, इसमें कौन सा है? रीतिवाचक। तो इसका फर्स्ट हो जाएगा आंसर रीतिवाचक। नेक्स्ट, ऐसे अवयव जिनके द्वारा मुख्य वाक्य जोड़े जाते हैं इन्हें कहते हैं मुख्य वाक्य। कौन से वाक्य जोड़े जाते हैं? मुख्य वाक्य, मतलब दो वाक्यों को आपस में मुख्य वाक्य होते हैं उनको आपस में जोड़ने का काम करते हैं, तो वो है समुच्चय बोधक। तो इसका हो जाएगा सेकंड आंसर समुच्चय बोधक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में प्रत्यय युक्त शब्द है जिसमें प्रत्यय है, इसमें प्रत्यय है अटल में, कपूत में, विभाग में, अमेरा में, इसमें हो जाएगा मामा प्लस एरा, एरा प्रत्यय है तो ममेरा, कौन सा हो गया? ममेरा। तो इसमें सेकंड आंसर सही हो जाएगा ममेरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंडितायन शब्द में प्रत्यय है, पंडितायन, पंडित प्लस आयन, तो इसमें कौन सा प्रत्यय हो गया? आयन। तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड, आयन प्रत्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में मुख्यतः कितने प्रकार के उपसर्ग होते हैं? हिंदी में उपसर्ग होते हैं तीन प्रकार के। कितने होते हैं हिंदी भाषा में उपसर्ग? तीन प्रकार के। तो पहला आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उनचास शब्द में उपसर्ग है, उन प्लस चास, उनचास में शब्द कौन सा है? ये तो ऊन, ये शर्ट, ये एन, तो ये हो जाएगा। तो इसमें सेकंड आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नि शब्द का पर्यायवाची है। देखो दवा, दवा का होता है आग, और अपन को पूछा है अग्नि, कृषाणु मतलब अग्नि, तो इसका किसका हो जाएगा? कृषाणु। तो चौथा इसका आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में बेटी शब्द के अर्थ को प्रकट करने वाला शब्द है। किसको? बेटी शब्द। यहाँ बेटी तने का मतलब होता है बेटी, तो पहला इसका आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंबर शब्द का विलोम है। अंबर का विलोम या उल्टा। यहाँ अंबर शब्द किस आया है? कनक, मतंग, सुने, अवनी, तो ये अवनी इसका उल्टा हो जाएगा। तो थर्ड है वो इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, सदाचारी शब्द का सही विलोम है। सदाचारी देखो, ये सदाचारी को अपन हमेशा लिखते हैं दुराचारी, इसका हमेशा उल्टा क्या बोलते हैं? दुराचारी। लेकिन यहाँ अपने चारों ऑप्शनों में दुराचारी शब्द नहीं आया, इसलिए अपन इसका उल्टा क्या मानेंगे? व्यभिचारी। तो इसका दूसरा आंसर है वो सही होगा व्यभिचारी। नेक्स्ट, आदि और आदि, देखो दोनों शब्द बोलने में एक जैसे हैं, आदि आदि। श्रुति समिनार्थक शब्द युग्म सही उत्तर विकल्प है। आदि और आदि, इसमें छोटी की मात्रा है, इसमें बड़ी की मात्रा है, दोनों बोलने में जैसे हैं लेकिन मात्राओं का फर्क है। अब देखो इसमें आदि का मतलब हो जाएगा आरंभ और इस आदि का मतलब हो जाएगा व्यसनी या आदत। तो इसका तीसरा ऑप्शन है वो सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, चरम और चरम, श्रुति संविनार्थक शब्द का सही विकल्प वो आदि आदि वाला जैसे है, चरम और चरम, इसमें र पूरा आ गया, इसमें र ऊपर दे दिया, तो इसका उत्तर क्या होगा? चरम का अंतिम और चरम का मतलब चमड़ा, तो इसका पहला है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट, शब्द, शब्द का सही संधि है, इस शब्द का है, इसको शब्द बोलते हैं, इसका सही संधि विच्छेद क्या है? तो सब प्लस द, दूसरा है ऑप्शन वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट, उत प्लस शिष्ट, उत प्लस शिष्ट संधि विच्छेद का सही उपलशिष्ट, उपशिष्ट, उच्छिष्ट, उच्छिष्ट, ये हो जाएगा इसका सही ऑप्शन। चौथा ऑप्शन है इसका राइट है। नेक्स्ट, नायक शब्द में संधि का प्रकार है। नायक शब्द है उसमें संधि का कौन सा प्रकार है? गुण, यण, वृद्धि, अयादि। तो इसमें सही हो जाएगा अयादि संधि, तीसरा ऑप्शन है इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्याधन साम, सामसिक पद में समास है। ये सामासिक पद है, इसमें समास कौन सा है? विद्याधन, विद्या रूपी धन, अपन ऐसे करते हैं, विद्या रूपी धन, या ऐसे भी लिख सकते हैं विद्या है जो धन। इसमें अपन विद्या रूपी भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं। ये कौन से होता है? एक पद विशेषण और एक पद विशेष कर्मधारय समास में। तो इसका सेकंड ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। तो विद्याधन में कौन सा है? कर्मधारय समास।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सामासिक पदों में अव्ययीभाव समास का उदाहरण है। अव्ययीभाव समास में क्या होता है? पहला पद प्रधान भी होता है और पहला पद अवयव भी होता है, उपसर्ग भी होता है। इसमें देखो गजानन, सतसई, महापुरुष और आजीवन, तो इसमें क्या हो जाएगा? आ उपसर्ग आ गया, जीवन, आजीवन, जीवन भर, जीवन पर्यंत, तो आजीवन है, ये इसका पहले का आंसर सही है, पहला। तो 25 में पहला आंसर राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युद्ध भूमि शब्द का समास विग्रह है। युद्ध भूमि, युद्ध के लिए भूमि, किसके लिए? युद्ध के लिए भूमि। तो तीसरा है ऑप्शन, वो इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। देखो संयुक्त, संयुक्त का मतलब जोड़, मतलब जो किसी को जोड़ता। अब इसमें कौन सा जोड़ता है? भरत आया किंतु राम रमन चला गया, किंतु सब इसको दो वाक्यों को जोड़ा, भरत तो आया और रमन चला गया। राधा विद्यालय जाती, इसमें कुछ नहीं जोड़ रहा। नेक्स्ट है, वे मेरे घर आएंगी क्योंकि उन्हें अजमेर घूमना है, ये जोड़ नहीं रहा, इसे जुड़ा हुआ है। फिर है शगुन से पढ़ा नहीं जाता, तो दो वाक्यों को जोड़ना होता है संयुक्त वाक्य। तो यहाँ दो वाक्यों को कौन सा जोड़ रहा है? पहला ऑप्शन, तो इसका पहला जो ऑप्शन है वो राइट हो जाएगा। तो सत्ताईस में है वो पहला आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस वाक्य में किसी बात के न होने या काम के अभाव या नहीं होने का बोध हो उसे हम उस वाक्य को क्या, क्या कहते हैं? अब देखो इसमें हर जगह आ रहा है अभाव, नहीं, न, नकारात्मक अर्थ आ रहा है, तो यहां नकारात्मक कौन दे रहा है? निषेधात्मक वाक्य। तो इसका सेकंड ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नजर बचाना अर्थ का प्रकट करने वाला मुहावरा है। नजर बचाना क्या बचा रहा है? अगला क्या कह रहा है कि नजर बचाना अर्थ, नजर बचाना है वो अर्थ को प्रकट करने वाला मुहावरा है। तो नजर बचाने वाले का अर्थ का क्या होता है? मतलब नजरों को बचाना, तो इसका हो जाएगा आंखें चुराना, आंखें का तारा, आंखें चार होना, आंखें बिछाना, कोई सा नहीं है, इसमें हो जाएगा आंखें चुराना यानी नजर बचाना। तो उनतीस में फर्स्ट ऑप्शन है वो सही है। नेक्स्ट, ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ है। ईद का चांद होना, बहुत प्रिय होना, ईद पर दिखाई देना, दूर से दिखाई देना, बहुत दिनों बाद, इसका हो जाएगा ईद का चांद होना, बहुत दिनों बाद दिखना। तो तीस में हो जाएगा चौथा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जानबूझकर विपत्ति मोल लेना अर्थ को प्रकट करने वाला मुहावरा है। क्या है कि जानबूझ करके विपत्ति है वो मोल ले रहा अगला, जानबूझकर मुसीबत मोल ले रहा है।
क्या कर रहा है? जानबूझ के मुसीबत मोल ले रहा है। तो जानबूझ के जो मुसीबत मोल लेता है उसको क्या बोलते हैं कि आ बैल मुझे मार। अपन जबरदस्ती बुला रहे हैं तो इसमें जानबूझ के विपत्ति क्या कर रहा है, अगला मोल ले रहा है, तो आ बैल मुझे मार, ये उसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उधो की पगड़ी माधो का सिर लोकोक्ति का अर्थ है। उधो की पगड़ी माधो का सिर, इसमें अगला क्या पूछ रहा है? लोकोक्ति है, उस लोकोक्ति का अर्थ पूछ रहा है। तो उस लोकोक्ति का अर्थ क्या होता है? उधो की पगड़ी माधो का सिर, तो किसी एक का दोष दूसरे पर मरना, मतलब एक का दोष दूसरे के ऊपर लगा देते हैं, उसको बोलते हैं उधो की पगड़ी माधो का सिर। ये लोकोक्ति, किसी एक का दोष दूसरे पर मरना, तो सेकंड ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्र लिखते समय आदरणीय पूजनीय पूज्य श्रद्धेय, पत्र लिखते समय आदरणीय पूज्य पूज्य पूजनीय पूज्य श्रद्धेय आदि अभिवादन शब्द का प्रयोग किए जाते हैं। क्योंकि किसमें किए जाते हैं? अपने से छोटों को पत्र लिखते समय, हम उम्र के लिए, व्यापारिक पत्र के लिए, अपने से बड़ों को पत्र लिखते हैं। तो पूजनीय के कौन होते हैं, आदरणीय कौन होते हैं? अपने से बड़े। तो यहाँ तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, अपने से बड़ों को पत्र लिखने के लिखते समय, तो इसमें तीसरा ऑप्शन है सही हो जाएगा। नेक्स्ट, व्यक्तिगत पत्रों में पत्रारंभ, पत्र के प्रारंभ में पत्र के दाहिनी ओर प्रेषक अपना क्या लिखता है? जो व्यक्तिगत पत्र होते हैं उसके शुरू शुरू में पत्र के दाहिनी ओर अपन क्या लिखते हैं? अपना पता व पत्र लेखन की तिथि लिखते हैं। तो सेकंड ऑप्शन है इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठों के आधार पर है, किस जानवर के चेहरे पर एक विषाद स्थायी रूप से छाया होता है? नाइन्थ क्लास में दिया हुआ है कि किस जानवर के चेहरे पर एक विषाद दुख, विषाद मतलब दुख स्थायी रूप से छाया रहता है, हमेशा छाया हुआ रहता है, वो किस पर रहता है? गाय, कुत्ता, बैल या गधा। तो इसका ऑप्शन है गधा। नाइन्थ क्लास में क्वेश्चन है, तो चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी लेखकों में व्यंग्य विद्या के अग्रणी लेखक हैं। हिंदी लेखकों में व्यंग्य विद्या के अग्रणी लेखक कौन है? ये अग्रणी का मतलब होता है कि सबसे आगे। तो हिंदी में जो लेखक हैं उसमें व्यंग्य में सबसे आगे कौन है? मुंशी प्रेमचंद, हरिशंकर परसाई, महादेव वर्मा और राहुल सांकृत्यायन। ये अपने नाइन्थ में छठे पार्ट में दिया हुआ है प्रेमचंद के फटे जूते, हरिशंकर परसाई, उसमें लिखा हुआ है ये सबसे अग्रणी लेखक हैं। तो इसका सेकंड ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट, माता का आंचल पाठ के लेखक हैं। माता का आंचल, ये टेंथ क्लास का फर्स्ट चैप्टर है कृतिका में। माता का आंचल पाठ है, उसके लेखक कौन है? शिवपूजन सहाय। तो इसमें पहला ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, वीणा, गुंजन, ग्राम्या, लोकायतन आदि काव्य कृतियों के लेखक किस किस के? वीणा, गुंजन, ग्राम्या, लोकायतन आदि काव्य कृतियों के लेखक हैं, वो लेखक कौन है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए, सुमित्रा नंदन पंत, माखनलाल चतुर्वेदी, रस खान और कबीर। तो अपन को क्या पूछा है? वीणा, गुंजन, ग्राम्य, लोकायतन। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट, सुमित्रा नंदन पंत के। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्तिकालीन निर्गुण संत परंपरा के प्रमुख कवि, जानते होंगे आप, प्रसिद्ध कवि हैं। भक्तिकालीन निर्गुण परंपरा के संत के परंपरा संत है, उस परंपरा के प्रमुख कवि कौन है? भक्तिकालीन निर्गुण संत परंपरा के प्रमुख कवि तुलसी सॉरी कबीरदास जी को माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, माटी वाली कहानी में किस समस्या को लेखक ने प्रमुख रूप से उजागर किया है? माटी वाली जो चैप्टर है अपने नाइन्थ क्लास में है, तो उसमें माटी वाली है, उस पार्ट में कहानी में किस समस्या का लेखक ने प्रमुख रूप से उजागर किया है? पढ़ा होगा आपने, उसमें विस्थापन, एक जगह से दूसरी जगह वो जाती है ना, उसको जगह नहीं मिलती है यार, तो इसका हो जाएगा विस्थापन। तो ये अपने चालीस क्वेश्चन उसमें दिए हुए थे एलसीटी में, तो ये चालीस क्वेश्चन का सोल्यूशन मैंने करवा दिया है।
Hello dear students, how are you? I am Nishant Agarwal, English faculty, CLC Sikar. कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और आपका इंग्लिश का पेपर बहुत अच्छे से हुआ होगा। एसटीसी की मैं बात कर रहा हूं। एसटीसी का आपने एग्जाम आपका एलसीटी 802 अच्छे से आपने दिया होगा। प्यारे बच्चों, हम जयपुर के अंदर भी अभी रीओपनिंग करने जा रहे हैं। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, आ, हमारा जो NEET आईआईटी का जो बैच है हम 6 अप्रैल से शुरू करने जा रहे हैं। साथ ही साथ आपको एक जानकारी और दे दूं कि NDA के अंदर भी हमारी टीम जो है वो उतर चुकी है, CLC उतर चुका है, और आप अगर आगे डिफेंस सेक्टर में भी जाना चाहते हैं तो NDA के अंदर हमारे पास आके प्रिपरेशन कर सकते हैं। बहुत अच्छा हमारा जो सिस्टम है जिसके अंदर हम, हमने हमेशा आज तक सत्ताईस अट्ठाईस साल से हमने आप खुद को प्रूव किया है, उसी तरह से हम डिफेंस सेक्टर के अंदर भी खुद को प्रूव कर, कर, कर रहे हैं और आगे भी हम प्रूव करते रहेंगे, क्योंकि इस साल हमारा एक जो बैच है हम, हम सक्सेसफुली कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो आप आएँ, चाहे डिफेंस की तैयारी के लिए आते हैं, चाहे आप एसटीएससी या एनटीएससी की प्रिपरेशन के लिए आते हैं, चाहे NEET आईआईटी के लिए आते हैं, CLC हमेशा आपके वेलकम के लिए तैयार खड़ा है और आपको सफल बनाकर हम यहाँ से भेजेंगे।
चलो बात करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। दो क्वेश्चन है यहाँ पे, 1 एंड 2। Choose the correct part of speech, यानी दो क्वेश्चंस में आपसे क्या पूछा गया है, पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछा गया है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच की अगर हम बात करें और यहाँ पर ये कहा कि अंडरलाइन वर्ड जो है 20, ये क्या है, क्या नाउन है, क्या ये एडवर्ब है, क्या ये एडजेक्टिव है, वर्ब है। तो अगर हम इसको देखें तो 20 एक्चुअली में क्या कर रहा है, इस वॉइस को क्या कर रहा है, डिफाइन कर रहा है ना, उसको डेफिनेट कर रहा है ना, यानी उस बॉयज की विशेषता बता रहा है ना कि बॉयज कितने थे भाई, 20 थे, कितने थे, 20 थे। यानी यहाँ पर एडजेक्टिव होगा, थर्ड ऑप्शन आपका राइट आंसर। बढ़ते हैं हम सेकंड क्वेश्चन की ओर। He solve the sum quickly, quickly, quickly यहां पर देखो हम इसे एडवर्ब बोलते हैं। क्यों बोलते हैं एडवर्ब? हालांकि आंसर आपको पता होगा कि एडवर्ब है। एडवर्ब क्यों है? क्योंकि ये क्या कर रहा है, इस वर्ब को मॉडिफाई करने का काम कर रहा है, यानी वर्ब को और ज्यादा एडवांस फीचर्स दे रहा है। अपन बोलते हैं ना एडवांस, थोड़ा सा और ज्यादा, ठीक है। तो एडवर्ब है ये अपनी, ज्यादा अपन एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे। माय मदर इज फॉन्ड, अगर हम फिक्स प्रेपोजिशन की बात करें तो फॉन्ड ऑफ होता है, ऑप्शन नंबर थर्ड है आपका। फोर्थ क्वेश्चन की अगर हम बात करें, he has not yet recovered, किससे रिकवर्ड नहीं हुई, इलनेस से, यानी बीमारी है उसकी, हिज आ गया, हिज इलनेस, तो क्या आएगा, from, recovered from his illness, है ना। नेक्स्ट है, सही है सबका। Book you want is out of print, यहां पर हम जिस बुक की बात कर रहे हैं जो आउट ऑफ प्रिंट है ना, यू वांट जो चाहते हो आउट ऑफ प्रिंट है, हम किसी पर्टिकुलर बुक की बात कर रहे हैं। अगर हम पर्टिकुलर बुक की बात करें तो हम द आर्टिकल लगाते हैं। He is honourable person, honourable person है साउंड की बेसिस पे अगर हम बात करते हैं, क्योंकि देखो एक्चुअली में नाउन तो ये है ना मैन, आर्टिकल किसके लिए लगना है, मैन के लिए तो लगना है, मैन के लिए लगने देख के किसको लगेगा, एडजेक्टिव को देख के लगेगा, क्योंकि साउंड तो ये ले रहा है। यानी यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, an, he is an honourable person. हाँ अगर ये ऑनरेबल नहीं दे रखा होता तो अपन नीचे लिख देते ही इज ए मैन, क्या दिक्कत आ रही है, ठीक है ना, क्योंकि साउंड देखो ऑनरेबल मैन, साउंड किसका आ रहा है वो देखो आप, तो यहाँ पे आ गया आपका ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट बात करते हैं, the boy I trust prove worthy of my confidence. जो लड़का था, यहाँ पे नाउन है और यहाँ पर क्या दे दिया, प्रोनाउन दे दिया, दे दिया कि नहीं दे दिया, बिल्कुल। इस सब्जेक्ट को अपनी वो मिल गई, इस सब्जेक्ट को अपनी वो मिल गई, कोटा पूरा हो गया। देखो द बॉय किसके लिए आया, प्रूव के लिए आया। आई किसके लिए आया, ट्रस्ट के लिए आया। यानी हु, हुज, व्हेन, विच, इनकी तो बात हम कर नहीं सकते क्योंकि इनको तो अपनी अपनी वो मिल गई, तो बचा क्या, हुम। नेक्स्ट देखो, it is Shankar I think is the better of the two at swimming. It is Shankar, ये शंकर है जिसके बारे में मैं सोचता हूं कि ये क्या है, स्विमिंग, दो में स्विमिंग से अच्छा है, तो जिसके बारे में मैं सोचता हूं तो विच, सॉरी हु जाएगा इसमें भाई, क्या आएगा, नहीं, it is Shankar I think is better, तो बेटा जी हु आना है इसमें, क्या आएगा, हु आएगा। क्यों, अच्छा हु क्यों आएगा, क्योंकि शंकर के लिए ही तो बात चल रही है ना, शंकर के लिए तो बात चल रही है, और शंकर को देखो, आई को यहाँ पे सब्जेक्ट को वो मिल गया, और शंकर की बात कर रहे हैं कि Shankar is better, Shankar is the better of the two at swimming, Shankar की बात हो रही है तो हु आएगा इसमें, ठीक है ना। Next, when I saw him, he second form है, व्हेन दे रखा है तो वाज प्लेइंग, यानी एक काम पूरा हो जाता है दूसरा काम चलता रहता है, वो वाली बात होती है। Don't disturb me, don't disturb me, present का सेंटेंस है आपका, क्या हो रहा है, आई एम प्लीज काइंडली, ये सब दे रखी हो तो क्या आता है, आई एम डूइंग। नेक्स्ट है आई थिंक इंडिया टुमारो दे रखा है ना, है ना, टुमारो दे रखा है, टाइम ऑफ एडवर्ब्स है आपकी यहाँ पे, और टुमारो जब दे रखा होता है तो फ्यूचर की बात होती है, फ्यूचर का तो भाई एक ही दे रखा है यहाँ पे, will win. He for five hours, five hours है तो फाइव आवर्स है तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस और परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस की अगर बात करें तो हैज बीन स्लीपिंग। नेक्स्ट है the students the class before दे रखा है, बिफोर के बाद हम जानते हैं कि सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, और बिफोर के बाद had plus third form of verb है, और यहाँ पे हैड प्लस थर्ड फॉर्म पहले ऑप्शन में दे रखा है had left. My mother always, always दे रखा है, ऑलवेज हमेशा किसकी बात करता है, रेगुलरिटी, हैबिचुअल, हैबिचुअल है ना, तो हैबिचुअल एडवर्ब है। अगर हैबिचुअल की बात होती है तो हैबिचुअल के लिए क्या है, प्रेजेंट सिंपल होता है, और प्रेजेंट सिंपल यहाँ पे कुक्स है आपका, क्योंकि माई मदर है तो एस लग ही गया था, कुक्स। शालिनी इज इंटेलिजेंट भी है, हार्ड वर्किंग भी है, शालिनी इंटेलिजेंट भी है, हार्ड वर्किंग भी है, तो हार्ड वर्किंग इंटेलिजेंट है, not only but also. The box is, box was heavy, could not है, यानी ये नाइदर नॉट तो आ ही नहीं सकता भाई, नॉट दे ही रखा ऑलरेडी। बोथ हैंड का यूज हम कर नहीं सकते क्योंकि है ना, किससे जोड़ते हैं तो नाउन से जोड़ते हैं, तो दो नाउन तो हमारे पास है ही नहीं। सो दैट की बात होगी, टू टू में नॉट आता ही नहीं है, तो so that the box was so heavy that I could not lift it. Next है the lady is rich, lady rich तो है बट यहाँ पे प्रेपोजिशन है भाई। अब प्रेपोजिशन ये क्यों आया, देखो प्रेपोजिशन के बाद सब्जेक्ट भी आते हैं, है ना, आते हैं कि नहीं आते, आते हैं ना। और यहाँ पे प्रेपोजिशन की बात के बजाय अगर हम समझें इस चीज को तो एक्चुअली में प्रेपोजिशन के बाद तो ऑब्जेक्ट का यूज होता है, लेकिन यहाँ पे जो बट है ना, बट ये एडजेक्टिव का काम भी कर रहा है, थोड़ा सा ध्यान देना। हालांकि ये पूछा क्या है इसने, करेक्ट वर्ड्स पूछा है तो यहाँ पे बट आएगा, बट अनहैप्पी। इंग्लिश लैंग्वेज में बट दो काम करता है भाई, ठीक है ना। नेक्स्ट बार्किंग और, और ये तो एक आपका इडियम है ही है, bite. The teacher said to us, where, where वाला सेंटेंस है तो सैड टू को किसमें बदलेंगे, इंक्वायर्ड में बदलेंगे, कोमा ये हट ही जाएगा, वेयर और is am are was were में पहले आ जाएगा, यू को बदलेंगे किसके अकॉर्डिंग, अस के अकॉर्डिंग, तो वी आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन। ये बाकी वाले ऑप्शन कैसे आ जाएंगे, अभी टोल्ड आ ही नहीं सकता क्योंकि ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, ये अपने आप में गलत है, ये अपने आप में गलत है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो गोइंग का गोन क्यों करोगे भाई आप, आई सेज, सेज आ गया प्रेजेंट, सेज जब आ जाता है तो आगे वर्ब का हम चेंज नहीं करते, तो इसने यहाँ भी कर रखा है, यहाँ भी कर रखा है, लेकिन यहाँ नहीं कर रखा। आई के साथ एम आता है तो ही के साथ क्या आएगा, इज आएगा। द फार्मर गैदर्स, ये आपकी वर्ब है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये आपका सब्जेक्ट है। आप इसको जब चेंज करेंगे ये फर्स्ट फॉर्म है और फर्स्ट फॉर्म चेंज होती है इज एम आर में, यहाँ पे भी दे रखा है इज एम आर, यहाँ भी दे रखा है, लेकिन यहाँ पे बीइंग नहीं आएगा क्योंकि आई एन जी फॉर्म में नहीं है, third form. The harvest is gathered by the farmer. A policeman caught the thief, second form है, सेकंड फॉर्म है तो वाज प्लस थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है। यानी यहाँ पे देखो ये भी गलत है, ये भी गलत है। The thief was caught. She can drive a car, क्या है क्वेश्चन टैग है ना, तो कैन है, तो कांट शी कहाँ है सेकंड। इसके बाद में they have sold the house, तो इसका भी क्वेश्चन टैग करना है। देखो जो पॉजिटिव होता है उसका नेगेटिव बनता है ना, तो यहाँ पे हैव दे रखा है तो हैव को बाहर निकाला आपने, हैव, हैव के साथ क्या लगेगा, नोट लगाना है, हैवंट और दे कहाँ दे रखा है, हैवंट दे, थर्ड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है fourth, the opposite of the word is stale. Stale होता है बस और फ्रेश होता है ताजा। Opposite of word always, always मतलब नेवर, हमेशा, कभी नहीं। रिस्क का मीन क्या है, वर्ड सिमिलर पूछ लिया तो डेंजर होता है, सेफ कैसे हो जाएगा भाई बताओ। Kezia was afraid of her, Kezia किससे डरती थी, लिटिल गर्ल है, छोटी बच्ची अपने पापा से डरती थी, फादर। एपीजे अब्दुल कलाम कहाँ पैदा हुए थे जी, रामेश्वरम में हुए थे। Who was Bruno, Bruno क्या था, एक पेट बियर था, आपके चैप्टर बॉन्ड ऑफ लव से लिया गया है, लिटरेचर के कुछ क्वेश्चंस भी आए हैं भाई, और ये आपको अगले साल के लिए भी ध्यान है होना चाहिए कि आगे आ चलो आपका तो सिलेक्शन हो जाएगा आपके साथियों को बताने के लिए। Ishwaran was a by, uh, profession in the story, क्या है प्रोफेशन से, प्रोफेशन से क्या है भाई, कुक है ना ईश्वरन, जो अपने मालिक के साथ रहता था, और पढ़ा होगा ना आपने। Who wanted to stay in the kingdom of fools, कौन रहना चाहता है किंगडम ऑफ फूल्स के साथ, वो छोड़ के चला गया था। आपने स्टोरी अगर थोड़ी बहुत पढ़ी हो, लिटरेचर के अंदर है, अपने गुरु, गुरु उसको छोड़ के चला गया था, disciple. The author's house was complete destroy by, author अगर house is on at home, fire, fire से हो गया था ये। Who are a bunch of crooks, crooks किसको कहा है लेंचो ने, ए लेटर टू गॉड, आपका चैप्टर जो है इसमें बैंक एम्प्लॉइज को कहा है या पोस्ट, पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉइज को कहा है भाई, पोस्ट ऑफिस का चैप्टर ये पूरा। The poem how to tell wild animals is written by Karen Wells, ये पोएम किस पोएट की लिखी है, तो first option. Who told Anne Frank to write essay on the subject a chatterbox, किसने कहा था, उसके टीचर ने कहा था, from the diary of Anne Frank के चैप्टर से है, मिस्टर कैसिंग जो थे। नेक्स्ट है व्हाट डज ड्रिजलिंग, ड्रिजलिंग होता है थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की बरसात होना, और हल्की बरसात लाइट रेन है। नेक्स्ट है which word means similar term, जीत से जुड़ा हुआ वर्ड, सिमिलर विक्ट्री, ये कैसे हो सकते हैं बताओ।
और लास्ट से सेकंड लास्ट है हु डिस्कवर द फॉर्मूला, साइंटिस्ट की बात हो रही है, किसने ह्यूमन बॉडी को ट्रांसप्लांट करने का फॉर्मूला जो था वो खोजा था, डिस्कवर किया था, फुटप्रिंट्स विदाउट फिट। तो आपके इसमें ये ग्रिफिन थे साइंटिस्ट। और आपका लास्ट क्वेश्चन है भोली जो थी आपके चैप्टर भोली के अंदर, उसका रियल नाम क्या था? सुलेखा, अच्छा लिखने वाली सुलेखा। तो ये आपके 40 क्वेश्चन हैं और होप करता हूं कि आपने 40 के 40 क्वेश्चन सही किए हों और अच्छे से अच्छा आपका रिजल्ट आए।